नमस्कार, कक्षा 10, exercise 4.1, question number 1 का सात्मा भाग, यह है x plus 2 की पावर 3, बराबर 2x into x square minus 1, आईए इसे हल करके देखते हैं, यह है a plus b whole cube, a plus b whole cube का जो formula होता है, a cube plus b cube plus 3ab into a plus b, यह a plus b whole cube का formula है, a cube plus b cube plus 3ab into a plus b, जहां मैंने a लिया है, x को और b लिया है, 2 को, ठीक है बच्चो? यहां देखेंगे, तो यह 2x जो है, यह इससे भी गुना होगा, और फिर इससे भी गुना होगा, तो 2x जब x square से गुना होगा, तो 2 गुना एक 2, x into x square हो जाएगा, x की पावर 3, बीचे में मैं माइनस, माइनस, 2x को एक से गुना किया, तो यह आगया, 2x, अगले स्टेप में हम क्या करेंगे, इसे खोलते हैं, x क्यूब, प्लस, 2 का क्यूब होगा, 2 गुना 2, 2 दूनी 4 दूनी 8, इसके बाद देखें, प्लस, 3 into x into 2, 3 दूनी 6 गुना x, 6x, यह 6x पहले x से गुना होगा, तो यह बन जाएगा, 6x square, बीच में है प्लस, उसके 2, 6 गुना x, 6x, यही 6x, जब 2 से गुना होगा, तो 6 दूनी 12x बन जाएगा, यानि हमने पहले, इसको solve किया है, 3 into x into 2 को, यह बन जाएगा, 3 दूनी 6 गुना x, 6x, उस 6x को 7 की साथ ही पहले, x से गुना किया है, फिर 2 से गुना किया है, तो हमारे पास ही आ गया है, x, q, प बराबर 2x की पावर 3 माइनस 2x इस step में हमने सिरफ इसे हसल किया है अगले step में यह दो रखमे यहां right side पर हैं बराबर के right side पर हैं इन दोनों रखमों को हम बराबर के left side पर ले आएंगे देखिए x cube प्लस 8 प्लस 6x square प्लस 12x यह 2x cube इसके साथ निशान कोई नहीं है इसका मतलब प्लस का जब यह बराबर के उधर जाएगा तो बन जाएगा माइनस का यह है माइनस 2x जब यह बराबर के उधर जाएगा तो इसका sign change हो जाएगा यह माइनस 2x है उधर जाके बन जाएगा प्लस 2x बराबर राइट साइट पर से दोनों रखमें उधर चल गी तो बाकी बच गया जीरो आईए अब हम इसे आगे हल करते हैं सबसे पहले X की सबसे बड़ी पावर है 3 X की सबसे बड़ी पावर वाली 3 वाली 2 रखमे है एक ये और एक ये तो प्लस माइनस माइनस X क्यूब माइनस 2 X क्यूब इसके साथ कुछ नहीं है तो 1 1 माइनस 2 हो जाएगा माइनस 1 X क्यूब उसके बाद X स्केर वाली सिरफ एक ही रखम है ये तो ये आगया प्लस 6 X स्केर उसके बाद X वाली भी 2 रखमे है प्लस 12 X और प्लस 2 X 12 और 2 हो गए 14 दोनों ही प्लस की रखम है तो दोनों प्लस हो जाएंगी प्लस चोदा एक्स बीना एक्स वाली एक रखम है आठ और कोई बीना एक्स वाली रखम नहीं है तो यह आगया प्लस आठ बराबर 0 अब यह पद जो है x cube है यहाँ x square है यह x है यहाँ जो x की सबसे बड़ी घात आ रही है वो 3 आ रही है लेकिन हम जानते हैं कि जो 2 घात समी करन है वो तो a x square प्लस b x प्लस c बराबर 0 के रूप की होती है यानि कि x की जो सबसे बड़ी पावर है द्वी घात समी करन में x की सबसे बड़ी पावर 2 यानि 2 होनी चाहिए लेकिन यहाँ तो पावर है 3 इसका मतल़ कि ड्वी घात समी करन हो नहीं सकती क्यों क्यों कि यह x square प्लस bx प्लस e बराबर 0 के रूप का नहीं है अतह यह है नहीं है ठीक है बच्चों आशा करता हूँ ये भाग आपको अच्छे से समझाया होगा यदि किसी स्टेप से आपको ना समझाए तो आप वीडियो को थोड़ा सा पीछे ले जाकर एक बार फुना देखिए दुबारा देखिए और यदि आपको ये वीडियो ये भाग समझाया तो क्रिपया हमारे वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा धन्यवाद